कि रमश्कार मैं हूँ आपके साथ प्रियातिवारी और आप देख रहे हैं के के डिनी शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ तो क्रहमंत्री अमिच्छा का कानपूर दौरा है आज और शुचा कानपुर में आज प्रत्याशियों के लिए वोच मांगेंगे और साती साथ प्र्शॉपी नाहों इसको देखते हुए रूट को किया गया है तो बड़ी ख़बर रहा है जहाँ पर ग्रहमंत्री अमिच्छा का आज कानपूर दौरा है ग्रहमंत्री अमिच्छा आज कानपूर दौरे पर रहेंगे और अमिच्छा कानपूर में आज पदयात्रा भी करेंगे वही विधान सभा प्रत्याशियों के लिए अमिच्छा वोट मांगेंगे वही कानपूर में पद्यात्रा को लेकर रूट को डाइवल्ट कर दिया गया है कि अधियोगी आदितनाथ का फिरोजाबाद दौरा है आज दोपहर करीब 12 बजे सिर्शा गंज में जनसभाग को सीम योगी आदितनाथ संबोधित करेंगे वहीं करीब दोपहर के एक बजे बचगाउ में सीम जनसभाग को संबोधित करेंगे तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं जहांपर सीम योगी आदितनाथ आज पिरोजाबाद के दौरे पर रहेंगे करीब 12 बजे CM योगी आदितनात सिर्सा गंज में जनसभा को संबोधित करेंगे वही एक बजे की करीब बचगाउं में CM जनसभा को संबोधित करेंगे पैसी बीच बड़ी खबर करेंगे बड़ी विशाल डिग्री कॉलेज में जनसभा का आयोजर निकी आगया है कि किसान निता राकेश टिकैत का आज राय बरेली दौरा है आज स्वराज पाल्टी के योगें रियादव का भी राय बरेली का दौरा है तो किसान निता राकेश टिकैत आज राय बरेली में पहुचेंगे वहीं स्वराज पाल्टी के योगें रियादव भी राय बरेली का दौरा करेंगे और आज सन्युक्त किसान मोर्चा के बैनर तले प्रेस कॉन्फरेंस भी की जाएगी और शेहर के होटल में करीब धाई बजे प्रेस वारता कहां पर आयो जन क्या गया है तो बड़ी ख़वर्स वक्त कि आपको बता रहे हैं जहाँ पर किसान नेता राकेश्ट कैस आज राय बरेली के दौरे पर रहेंगे और साथि साथ बताना चाहेंगे आपको कि स्वराज पाल्टी के योगेंद्र रियादव का भी आज राय बरेली दौरा है आज सन्युक्त किसान मोर्चा के बैनर तले प्रेस कॉंटरेंस की जाएगी और शहर के एक होटल में करीब धाई बजे इस प्रेस वारता का जो आयोजन है वो यहां पर रखा गया है सीता पूर से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है सीता पूर से बड़ी खबर है यहां पर सडक हाथसे में चार लोगों की मौत हो गई है जिहां अनियंत ट्रक ने बाइक सवारों को कुछल दिया है और बाइक सवार चार लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई ह फिलाल पुलिस ने शवों को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और साथी साथ इस पूरे मामले की जाच परताल भी पुलिस ने शुरू कर दी है तो बड़ी खبر इस वक्त के आपको बता रहे हैं, सीतापुर से बड़ी खबर है जहांपर सड़क हाथसे में चार लोगों की दर्दनाक मौत हुई है बताना चाहेंगे अनियंत्रित ट्रक ने बाइक सवारों को कुछल दिया है और बाइक सवार चार लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हुई है सूशना मिलने पे पुलिस ततकाल मौके पर पहुची जहां पर पुलिस ने पहुच कर शवों को अपने कबजे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है साथी साथ पुलिस लगातार से पूरे मामले की जाज़ परताल में जुटी हुई है